दोस्तों को जय हिंद, वंदे मातरम, राम राम। SSC GD 24 की नई वाली भर्ती में आपने भी फॉर्म अप्लाई किया होगा, आपने भी SSC GD का एग्जाम दिया होगा और आप सभी के मन में एक चीज का डाउट अभी भी है कि SSC GD का Physical CUT OFF कितना जाएगा, कितना नंबर रखा होगा तो हमें कंफर्म फिजिकल में बुलाया जाएगा। तो इसी के लिए आज मैं आप सभी के लिए एक स्पेशल वीडियो लेके आया हुआ हूं, जिसमें आप सभी के Physical CUT OFF के बारे में ए टू जेड सारी जानकारी इस वीडियो में आपको मिल जाएगी। तो फिक्र ही क्या है बात, जब Sourav Mishra inform YouTube channel है आपके साथ, आपका भाई है ना, टेंशन की कोई जरूरत नहीं है। बात करें SSC GD में अब की बार Physical CUT OFF कितना जाएगा, तो मैं दोस्त उससे पहले मैं आपको एक चीज बता दूं, SSC GD में आपके पास पोस्ट की संख्या कितनी है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं छब्बीस हजार एक सौ छियालीस। और दिन दोस्तों इसके आठ गुना बच्चों किसके लिए बुलाया जाएगा, फिजिकल के लिए। तो अगर हम लोग इसके आठ गुना की बात करें तो अप्रोक्स इसका आठ गुना कितना होता है मेरे दोस्त, तो आपका दोस्तों दो लाख अप्रोक्स आपके बच्चों को बुलाया जाएगा फिजिकल में। अब दो लाख जो बच्चों को बुलाया जाएगा तो आप सभी को पता है छब्बीस हजार एक सौ छियालीस पोस्टों के लिए अप्रोक्स बत्तीस लाख बच्चों ने एग्जाम दिया हुआ है। तो जो आपका कट ऑफ होने वाला है वो कट ऑफ तो लो नहीं जाएगा, कट ऑफ आपके हाई जाने वाले हैं। अब कट ऑफ कितना हाई चल जाएगा, तो प्रीवियस ईयर के मुकाबले एक से लेकर दो नंबर ही हाई जा सकते हैं, इससे ज्यादा कट ऑफ आपके हाई नहीं जाने वाला है। तो पूरा डीपली एनालिसिस करने के बाद मैंने आप सभी के लिए Physical CUT OFF बनाया हुआ है, जिसमें दोस्तों मैंने सारे स्टेट का फिजिकल की जानकारी दी हुई है और मैंने हर स्टेट का प्रीवियस ईयर में जितने हाई से हाई कट ऑफ गए हुए हैं उस कट ऑफ के आधार पे ये आपके फिजिकल का कट ऑफ बनाया हुआ है। लो की मैं बात नहीं कर रहा हूं, प्रीवियस ईयर में जो जनरल, अ, एरिया का जनरल का कट ऑफ था उसी के बेस पे मैंने ये कट ऑफ बनाया हुआ है। है ना, वो तीन होते हैं। सबसे पहला कट ऑफ क्या होता है, तो सबसे पहले आपके हाई कट ऑफ होते हैं, जो कि दोस्तों कुछ स्टेट का आप सभी को पता है हाई कट ऑफ जाते हैं, बहुत ज्यादा हाई कट ऑफ, तो उन स्टेट का हाई कट ऑफ। इसके बाद आपके होते हैं मीडियम कट ऑफ, कुछ स्टेट के मीडियम कट ऑफ जाते हैं और कुछ स्टेट के पूरे लो कट ऑफ होते हैं, मतलब कम नंबर भी रखोगे तो नौकरी हो जाएगा, मतलब साठ नंबर में आपका कंफर्म सिलेक्शन हो जाएगा। तो सबसे पहले बात करते हैं आपके हाई नंबर वाले स्टेट का, जिसमें बहुत ज्यादा नंबर रखने पे ही भैया सिलेक्शन की उम्मीद होती है, जहां के बच्चे फेक डोमिसाइल बना के फिर भैया इधर उधर घूमने लगते हैं। तो उन स्टेटों की बात करते हैं जहां पे हाई से हाई कट ऑफ जाता है। तो अगर हम हाई से हाई कट ऑफ की बात करें तो इसके लिए दोस्तों आप देख सकते हैं हरियाणा, जिसका दोस्तों अगर फिजिकल की आपको तैयारी करनी है तो एक सौ साठ में से भैया आपके पास कितना नंबर होना चाहिए, तो एक सौ दस नंबर है तो आप फिजिकल तैयारी में लग जाओ। यूपी की बात करें तो यूपी में भी एक सौ बीस नंबर है तो आप फिजिकल तैयारी में लग जाओ। एमपी की बात करें तो एक सौ उन्नीस नंबर, बिहार की बात करें तो एक सौ उन्नीस नंबर, राजस्थान की बात करें तो एक सौ पंद्रह नंबर, दिल्ली की बात करें एक सौ बारह नंबर, यूपी की बात करें तो एक सौ नौ नंबर है तो फिजिकल तैयारी में लग जाओ। एसपी की बात करें तो इसमें आपको एक सौ बीस नंबर है तो फिजिकल तैयारी में लग जाओ। और झारखंड की बात करें तो अगर आपका सौ नंबर है तो आप फिजिकल तैयारी में लग जाओ। प्रीवियस ईयर में जो हाई कट ऑफ गए हुए थे उसी के बेस पे मैंने ये बनाया हुआ है। इन जो है सारे स्टेट्स जो भी बच्चे बिलोंग करते हैं, अगर वो बॉर्डर एरिया, नक्सल एरिया, दिन दोस्तों SC ST OBC EWS category से हैं, तो जैसे आप सोचो यहाँ पे मैंने बनाया हुआ है कि यूपी के लिए 120 नंबर, तो अगर आप सभी का 105 नंबर है तो भी आप फिजिकल तैयारी में लग जाओ, क्योंकि आप सबको पता है नक्सल जो बॉर्डर इनका एससी एसटी का कट ऑफ अलग अलग उठता है, तो आप उसकी भी तैयारी में लग जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। मैंने इसीलिए आपको बोला कि जितना मैं बता रहा हूँ ये हाई से हाई है, इसमें पांच छह नंबर कम है तो भी आप तैयारी में लग जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। नंबरेशन होगा, बाद में नंबर बढ़ेंगे यार, तो इतना परेशान नहीं होना है। इसके बाद बात करते हैं मीडियम कट ऑफ वाले स्टेट्स की, जो कि दोस्तों मीडियम रेंज में आपका कट ऑफ जाता है। तो इसमें अगर आप छत्तीसगढ़ से बिलोंग करते हो, नब्बे नंबर आपका आ रहा है तो फिजिकल तैयारी में लग जाओ मेरे दोस्त, पक्का आपको फिजिकल में बुलाया जाएगा। महाराष्ट्र की बात करें तो सत्तासी नंबर आपका अगर आ रहा है तो तैयारी में लग जाओ। पंजाब की बात करें तो पचासी, अगर दोस्तों आपके डब्ल्यूपी की बात करें वेस्ट बंगाल की तो इसमें आपका 75, गुजरात का आपका 75, उड़ीसा का आपका 85 है, तो आप फिजिकल तैयारी में लग जाओ। अब इन स्टेटों का भी मैं बता दूं, जो भी नक्सल, बॉर्डर, एससी एसटी और ओबीसी कैंडिडेट हैं, उनका अगर पांच नंबर कम भी है, यहाँ पे मैंने छत्तीसगढ़ का 90 बताया, अगर आपका 85 भी है, अगर दोस्तों आप बॉर्डर एरिया से बिलोंग करते हो तो भी आप फिजिकल तैयारी में लग जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। वो इसी हिसाब से सारे स्टेट का मैं बता रहा हूँ, उड़ीसा हो गया, पंजाब, वेस्ट बंगाल, क्योंकि आप सबको पता है बॉर्डर और जो भी आपके नक्सल प्रभावित क्षेत्र होते हैं इनका कट ऑफ अलग जाता है और कम उठता है। तो तैयारी में लग जाओ, तैयारी नहीं छोड़नी है, अपने को मेहनत करना है, तब जाके अपने बदन पे वर्दी चढ़ेगी। तो ये हो गया मीडियम कट ऑफ। अब आते हैं लो कट ऑफ वाले स्टेट की बात करते हैं, जहां पे सबसे ज्यादा कम कट ऑफ जाता है। अब अगर हम लो स्टेट की बात करें तो आपके आसाम नॉर्थ ईस्ट में अगर आपने बावन नंबर रखा है तो आप फिजिकल तैयारी में लग जाओ मेरे दोस्त, पक्का आपको 160 में से बावन नंबर पे भी फिजिकल में बुला लिया जाएगा। आसाम और नॉर्थ ईस्ट की बात करें, यूटी की बात करें तो साठ नंबर में आपको फिजिकल बुलाया जाएगा। कर्नाटक की बात करें तो साठ नंबर पे, और दोस्तों अगर आपका जम्मू कश्मीर की बात करें तो भी आप बासठ नंबर रखा है तो आपको फिजिकल में बुला लिया जाएगा। और ये सब क्या है, हाई से हाई है। लो से लो की बात करें तो भैया चालीस नंबर भी रखा है, पैंतालीस नंबर, अगर आप दोस्तों बॉर्डर और नक्सल से बिलोंग करते हो तो पैंतालीस नंबर में भी आप फिजिकल तैयारी में लग जाओ, क्योंकि ये लो से लो वाले स्टेट है जहां पे सबसे लो कट ऑफ जाते हैं। तो लग जाओ तैयारी में, क्योंकि बिना तैयारी के सिलेक्शन नहीं होती है। और SSC GD में भी आप सभी को पता है फिजिकल में अप्रॉक्स पांच किलोमीटर का रनिंग होता है और मेरे दोस्त टाइम चौबीस मिनट का होता है, उसमें आप तीस सेकंड भी देर हो गए, चालीस सेकंड भी देर हो गए तो वर्दी के सपने को छोड़ दो, वर्दी का सपना टूट जाएगा सिर्फ चंद सेकंडों में। तो मेहनत आज करोगे तो फल कल मिलेगा, और इतना नंबर है तो भैया कोई दिक्कत ही नहीं है, किसी का बाप आपको SSC GD की भर्ती में अब की बार सिलेक्शन लेने से नहीं रोक सकता है। अब मेहनत दोस्तों जब आप खुद पे करोगे ना तो विश्वास भी आपको होगा मेरे दोस्त, ऐसा नहीं कि विश्वास नहीं होगा। बात बाकी ज्ञानी लोग आते हैं कि जब आंसर किया आएगा तो हम मेहनत कर लेंगे, जब आंसर किया आएगा तब हमारा सिलेक्शन हो जाएगा, ये वो। लेकिन मैं आपको एक चीज कहना चाहता हूँ, तैयारी जो जीत की होती है ना वो दोस्तों क्या है ना, कंपटीशन आने से पहले होती है। कंपटीशन कब होगा? जब आपके एक बार आंसर किया जाएगा, उसके बाद आपके रिजल्ट आ जाएंगे, उसके बाद फिजिकल का डेट आ जाएगा। एक से लेकर डेढ़ महीने का टाइम होगा। पहले से तैयारी जो बच्चा नहीं करेगा वो क्या एक ही दिन में पांच किलोमीटर का रनिंग चौबीस घंटे मार के आ जाएगा घर में सोए सोए? नहीं आ सकता है। जैसे आप एग्जाम की तैयारी एग्जाम आने से पहले करते लगते हो ना, दो तीन महीना पहले, वैसे फिजिकल की तैयारी भी दो तीन महीना पहले से स्टार्ट कर दो, क्योंकि आज तैयारी नहीं करोगे तो कल फल नहीं मिलेगा और कल बदन पे वर्दी नहीं चढ़ेगी। तो आज अपने लिए मेहनत करो, किसी दूसरे के लिए नहीं। और मैं तो हमेशा कहता हूं, अगर बिजली की तरह चक-, चमकना है आकाश में तो आज पागलों की तरह मेहनत करनी पड़ेगी। तो ये आपके ऊपर डिसाइड है कि आपको आकाश में बिजली की तरह चमकना है कि नहीं चमकना है। अगर आपको चमकना है आकाश में बिजली की तरह तो आज पागलों की तरह मेहनत करो, हार मत मानो। लोग लाख बातें बोलेंगे कि तुझसे नहीं हो पाएगा, तू ये है वो है, किसी की बात नहीं सुननी है, खुद से जिद करना है। लोगों का तो काम है वो बोलते रहेंगे, डिमोटिवेट करते रहेंगे, लेकिन आपका काम है अपने आप को मोटिवेट रखना, अपने आप में हंड्रेड परसेंट देना, जो भी आपका सपना है। और सपना एक दिन में पूरा नहीं होता है, सपना पूरा होने के लिए टाइम लगता है मेरे दोस्त। सपने वही उन्हीं के पूरे होते हैं जिनके सपनों में जान होती है। पंखों से कुछ नहीं होता मेरे दोस्त, हौसलों से उड़ान होती है। तो अपने सपनों में जान लेके आओ, उन्हीं के सपने पूरे होते हैं मेरे दोस्त जिसके सपनों में जान होती है, जो कि मेहनत करने को तैयार होता है। मैं तो सिंपल डायलॉग है फिजिकल के लिए, जितना रगड़ा उतना तगड़ा। अपने आप को आप जितना रगड़ोगे उतना तगड़े होते जाओगे। बोलने वाले लोग हजार बातें बोलेंगे, डीमोटिवेट करेंगे, बोलेंगे तुझसे नहीं हो पाएगा, ये है वो है, बट मैं बता दूं किसी की बात नहीं सुननी है। अपने आप से जब आईना में अपने आप को देखो तो इतना रत्ती भर का भी अपने आप में ना भैया शर्म नहीं आना चाहिए। अपने आप पे प्राउड फील होना चाहिए कि मैंने अपना हंड्रेड परसेंट दिया था, बाद बाकी सिलेक्शन हो ना हो ये तो किस्मत की बात है, हम मेहनत भी ना करें तो ये गलत बात है। तो मैंने अपनी पूरी मेहनत की है, सिलेक्शन हो या ना हो, एक कतरा भर आईना में जब खुद को देखूं तो शर्म नहीं आनी चाहिए कि मैंने मेहनत में इतनी सी भी कमी थी, कोई कमी नहीं थी, कमी थी तो किस्मत में थी, सिलेक्शन हुआ चाहे नहीं हुआ, लेकिन मैंने मेहनत पूरी तरह से की हुई थी। और जब मेहनत आप करोगे ना तो बाद बाकी बहुत रास्ते खुले हैं मेरे दोस्त। ऐसा नहीं कि SSC GD, बाद बाकी और भी बहुत सारे फोर्सेस है और बच्चे नौकरी कर भी रहे हैं, लेकिन एक मेहनत होता है ना जो आपको सिलेक्शन दिलाता है। और कल जब नौकरी हो जाएगा तो इस मेहनत को आप मिस करोगे, बोलोगे मैंने उस दिन मेहनत की थी तब आज जाके मेरे बदन पे वर्दी है, अगर उस दिन मैं मेहनत नहीं करता, खामख्याली करता, घूमता फिरता, तो आज मेरे बदन पे वर्दी नहीं होती। तो मेरे दोस्त उस चीज को इमेजिन करके आज मेहनत में लग जाओ, किसी की बात मत सुनो, ठीक है ना। वो कह रहा है ना, जो दे रहा है गाली बजाएगा वो भी ताली, कोशिश से तेरी जारी, कभी ना कभी आएगी तो मेरी भी बारी तेरी भी बारी। सुन मेरे भाई, तो मेहनत में लगे रहो। आज का मेहनत कल आपको फल देगा और आज की मेहनत कल आपके बदन में वर्दी चढ़ाएगी और लोग नजारे देखेंगे और उस दिन का इंतजार आपके भाई को भी रहेगा और आपको भी रहना चाहिए। तो आज से ही फिजिकल तैयारी स्टार्ट कर दो। मैं के लास्ट वीक से आपके फिजिकल स्टार्ट हो सकते हैं, पूरे पूरे चांसेस हैं। जितना रगड़ोगे उतना तगड़े होते जाओगे, जितना रगड़ा उतना तगड़ा।
जय हिंद, जय भारत, लव यू मेरे साहिब भाई को, बोलो भारत माता की जय, वंदे मातरम। बस ज्यादा से इतना कहना चाहूंगा कि अगर आज दोस्तों मेहनत नहीं करोगे तो फिर कल सफल नहीं हो पाओगे। अगर आकाश में बिजली की तरह चमकना है तो आज पागलों की तरह मेहनत करनी पड़ेगी, ये चीज याद रखना। जय हिंद, जय भारत, बोलो भारत माता की जय, वंदे मातरम, जय हिंद।